चानक के IS Academy में आप सभी का स्वागत है आईए शुरू करते हैं और देखते हैं आज के Current Affair के प्रश्ण पहला प्रश्ण निम्लिखित में से कौन सा अभियान प्रधान मंत्री द्वारा राष्ट्रिय पंचायती राज दिवस के अवसर पर शुरू किया गया हमारा पहला Option है विकास की ओर साजे कधम यानि की विकास की ओर सन्युक्त कदम दूसरा हमारा विकल्प है अतुल्य भारत अभियान 2.0 तीसरा है O Smart और चौथा है उडान 4.1 हमारे पहले प्रश्ण का उत्तर है A. विकास की ओर साजे कदम ये इस पहल की शुरुवात प्रधान मंत्री जी ने पंचायती राज दिवस के दिन शुरू की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के रीवा में राष्ट्रिय पंचायती राज दिवस हमारों में सभी सभाओं को और साथी साथ जितनी भी पंचायती राज संस्थाएं हैं उन सब को संबोधित किया पंचायत अस्तर पर सारवजनिक खरीद के लिए एकत्रित, ई-ग्राम स्वराज और साथी साथ जैम पोर्टल का भी उदगाटन किया विकास की योर देखे कदम, अभियान का शुब आरंब, समावेशी विकास और योजनाओं के लाभों को अंतिम छोर तक पहुचाने के लिए केंद्रित है स्वामित्य योजना के तहट लगभग 35 लाख स्वामित्य संपती कार्ट का भी जो है कुल, जो किसान है, उनके बीच वितरन किया गया ग्वालियर स्टेशन के पुनर विकास और साथ ही साथ, तीन ट्रेनों को हरी जंडी भी दिखाई गई, इन सभी की लागत कुल 23 करोड रुपे आई है अगर हम बात करें, जल जीवन मिशन की 5 परियोजनाओं का शिलान्यास हुआ और साथी साथ, 4000 से अधिक गाउओं में लगभग 9 लाख परिवारों भी लाभामित हुए इन सारी योजनाओं के तहट अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर दूसरा प्रश्न केह रहा है, पोंजी स्कीम क्या है? पहला विकल्प, वैद नीवेश के माध्यम से कम जोखिम के साथ उच प्रतिफल उत्पन करने का एक तरीका दूसरा विकल्प कहता है, कि सरकार द्वारा सुक्रित नीवेश अवसर जो बिना किसी जोखिम के लाभ की गारेंटी देता है, उसे पौंजी स्कीम कहते हैं तीसरा विकल्प कहता है, कि एक प्रकार की ऐसी बज़त योजना, जिसमें रिटन उत्पन करने के लिए हम उच्च जोखिम उठाते हैं और साथ ही साथ जो उसकी उपकरम है, उनमें धन का नीवेश किया जाता है और हमारा आखरी विकल्प है, एक कपट पूर्व नीवेश योजना, जहां मौझूद नीवेशकों को रिटर्न का भुकतान नए नीवेशकों के फंड से किया जाता है और इसे पिरामिड योजना के स्वरूप में भी जाना जाता है तो जो हमारे दूसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, वो हो जाएगा D अब हम इसकी व्याख्या देखते हैं पॉंजी एप्स पर शिकंजा गसने के लिए केंद्रिय वित्य मंतरी निर्मला सीता रमन ने, RBI के और साथी साथ जो उससे संबंधित मंतराले हैं उन सब को कहा है कि हम इस पॉंजी स्कीम के खिलाप यम और कानून बनाएंगे ताकि इस तरीके की स्कीम में लोग नाफसें और लोगों की जो मेहनत की कमाई है उसकी रक्षा की जा सके उन्होंने इस बात पर भी प्रकाश डाला कि COVID-19 के दोरान पश्यमी देशों द्वारा अपनाए गए तरीके जैसे की आधुनिक मुद्रा चापना और साथी साथ इन मुद्राओं का वितरन करना उनकी अर्थवस्था के लिए हानिकारक साबित हुए हैं अगर हम अभी तक की भारत की अर्थविवस्था देखें तो बाकी जो देश हैं उनसे अगर तुलना करें तो अभी हमारी अर्थविवस्था जादा सही है इस कारण से हम पौंजी योजनाओं पर भी अगर तुरा ध्यान देंगे तो हम अपनी आर्थी की स्थिति को और भ गोटाला है जो निवेशकों को निवनितम जोखिम के साथ साथ उच रिटन देने का वादा करते हैं अब हम देखेंगे अपना तीसरा प्रेश्ण तीसरा प्रेश्ण है निमलिखित में से कौन सी अपनी तरह की पहली मैट्रोल रेल नेटवर्क है जिसके साथ सारवजिनिक नाव सेवा भी उपलब्द है पहला विकल्प है नम्मा मैट्रो दूसरा है कोची वाटर मैट्रो तीसरा है कोलकत्ता जल मैट्रो चौथा है बैंगलोरू मैट्रो हमारे तीसे प्रश्ण का जो उत्तर है वो है कोची वाटर मेट्रो आईए इसकी व्याख्या देखते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कोची में भारत की पहली जल मेट्रो सेवा को हरी जंडी दिखाई परियोजना का उद्देश है कोची के दिवपो को मुख्य भूमी से जोड़ना और सुरक्षित की फायती और जेट के अनुखूल यात्रा विकल्प को प्रदान करना पहले चरण में आठ इलेक्ट्रिक हाइब्रिड नौकाएं दो मार्गों पर संचालित होंगी एक हाई कोट से वायपिन और दूसरी जो है वाय टिला से कन्नड तक जाएगी इस परियोजना से छेत्र में परेटन को भी बढ़ावा मिलेगा और साथी साथ आर्थिक विकास भी बढ़ेगा ये पहली ऐसी मैट्रो है जिसके साथ साथ आपकी सारवजनिक नाय सेवाई भी उपलब्द होंगी अब हमारा चौथा प्रेशन निमलिखित में से इस निर्वाचन छेत्र में समाज संसत की प्रतियोगता का आयोजन किया गया हमारा पहला विकल्प है कोटा बुंदी, दूसरा है अजमेर, तीसरा है उद्यापूर, चौथा है प्रतापगड हमारे इस प्रशन का उत्तर हो जाएगा A. कोटा बुंदी देखिए समाज संसत का ये प्रतियोगता राजस्थान के कोटा बुंदी संसदिया छेत्र में इसकी शुरुवात हुई थी इस प्रतियोगता के जो विजेता है उनको 30 अप्रिल से 10 मई तक संसद आने का भी अवसर मिलेगा इस अनूर्टी प्रतियोगता की शुरुवात लोकसभा के अधक्ष ओम बिरला ने युवाओं के बीच लोकतांत्रिक मुल्यों और साथी साथ सम्मिधानिक आदर्शों को बढ़ावा देने की उद्देश से की थी ये अपनी तरह की पहली एक ऐसी प्रतियोगता है जिसका भारत में ओम बिरला जी ने युवाओं के लिए इसको बढ़ावा दिया है इस दौर के तहट पहले चरण में तक्षा 6 से 12 तक के लगभग 500 चात्रों को दिल्ली आने के लिए चुना गया है पांचमा प्रश्न मडीपुर में खोंग जोंग दिवस क्यों मनाए जाता है पहला विकल्प है मडीपुरी संस्कृती और उसकी विरासत का जश्न मनाए जाता है दूसरा विकल्प है 1891 में जो अंग्रेजों और मडीपुर के लोगों में लडाई की गई थी उस युद्व की याद में हम खोजोंग दिवस मनाते हैं तीसरा है कटाई के बाद का जश्न और चौथा है स्थापना दिवस मना रहे हैं देखिए जो खोंगजोंग दिवस है वो 1891 के जो अंग्रेजों और मणीपुर के लोगों के बीच में युद्व हुआ था बहादुर नायकों को सम्मान देते हुए खोंगजोंग दिवस मनाया 1886 में सूर चंद्र को मणीपुर की गद्धी विरासत में मिली जिसका संधियों के माध्यम से ब्रितिश ताज के साथ संबन्ध था लेकिन यह सीधे ब्रितिश शाषन के अधीन नहीं था जो सूर चंद्र थे उनका विवाद था उनके छोटे भाई के साथ जिसका नाम था कुल चंद्र और टिकेंद्र जीत कुल चंद्र और टिकेंद्र जीत ने विद्रो कर दिया सूर चंद्र के खिलाब 1819 में इन विद्रोही गुटों ने सूर्चंद्र को गद्धी से हटा दिया और कुल्चंद्र को राजा घुशित कर दिया अब जब कुल्चेंद्र राजा वने तो ब्रिटिश का हस्तक शेप जो है होने लगा अब अंग्रेजों ने कुल्चंद्र को राजा के स्वरूप में मानता देने और टिकेंद्र जीत को गिरफतार करने के लिए जेम्स क्विंटन को मड़ीपूर भेजा 1891 में इसी कारण से मड़ीपूर और अंग्रेजों के बीच में युद्ध हुआ पहले चरण में तो अंग्रेजों ने आत्मसमरबड कर दिया था लेकिन जो दूसरा चरण था उसमें अंग्रेज जीत गए उन्होंने कंगला के लिए पर कबजा कर लिया उसके बाद उन्होंने पिकेंद्र जीत को फासी दे दी और कुल चंद्र और साथी साथ जो उनके अन्य साथी थे उनको अंडमान दीप में भेश दिया युद्ध को भारत में बिटिश राशन के खिलाफ आम विद्रों के हिस्ते के रूप में देखा गया और इस युद्ध के बाद मनेपुर बिटिश राज के अंतरगत आ गया आज इस वीडियो में इतने ही सवाल हम अपने अगले वीडियो में मिलेंगे और डेली करेंट अफेर के प्रशनों के साथ आप इस वीडियो को लाइक शेर करना ना भूलें और हमारे चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें धन्यवाद